हेलो दोस्तों, मैं हूं KP Sharma और आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel. दोस्तों, आज हम जानेंगे कि आप घर बैठे ही अब एसबीआई बैंक में अपना आधार कैसे लिंक कर सकते हैं, अपने आधार को कैसे जुड़वा सकते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले हम यह जानेंगे कि अपना आधार कार्ड कौन-कौन से बैंक अकाउंट में लिंक हो रखा है। तो आइए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले अपन को ब्राउज़र ओपन करना है। ब्राउज़र ओपन करते ही हम यहाँ पे टाइप करते हैं U I D A I और सर्च कर देना है। जैसे ही हम सर्च करते हैं, हमारे सामने फर्स्ट वेबसाइट जो दिखाई दे रही है उसे ओपन करना है। जैसे ही हम इसे ओपन करते हैं तो नीचे हमें स्क्रॉल करते हुए चलना है और यहाँ पे थर्ड वाले ऑप्शन पे लिखा हुआ आ रहा है आधार सर्विस। आधार सर्विस पे हम क्लिक करते हैं। जैसे ही हम यहाँ पे क्लिक करते हैं तो यानी इसे नीचे स्क्रॉल करते हुए जस जब हम चलते हैं तो यहाँ पे लिखा हुआ आ रहा है Aadhaar linking status. Aadhaar linking status पे हम क्लिक करते हैं। जैसे ही हम यहाँ पे क्लिक करते हैं तो नीचे लिखा हुआ आ रहा है यहाँ पे अपने आधार कार्ड नंबर, फिर नीचे कैप्चर डालना है और सेंड ओटीपी पे क्लिक करना है। और जैसे ही हम यहाँ पे सेंड ओटीपी पे क्लिक करेंगे, यह ओटीपी उस मोबाइल नंबर पे जाएगी जिसमें आपका आधार कार्ड लिंक है, यानी आधार कार्ड में जो नंबर लगे हुए हैं उसी नंबरों पर यह ओटीपी जाएगी। तो मैं यह डालता हूँ। तो दोस्तों, मैंने यहाँ पे ओटीपी डाल दी है। उसके बाद में मैं यहाँ पे सबमिट करता हूँ। जैसे ही हम यहाँ पे सबमिट करते हैं तो यह लिखा हुआ आ रहा है congratulation your Aadhaar bank mapping has been done. अब जैसे यह बता रहा है मेरे आधार नंबर, ओ सॉरी, तो दोस्तों यह बोल रहा है congratulation your Aadhaar bank mapping has been done. तो अब ये दिखा रहा है कि आपका बैंक में जो आधार लिंक हो रखा है वह बैंक ऑफ इंडिया में हो रखा है। तो यानी मेरा जो आधार है वो बैंक ऑफ इंडिया में लिंक हो रखा है। तो उसके बाद में हम अब जानेंगे कि आप स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में अपने आधार को कैसे लिंक कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। तो उसके लिए ऑफिशियली हमें अपना मैसेज ओपन करना है। जैसे ही हमें मैसेज ओपन करना है तो हमें न्यू मैसेज क्रिएट करना है। तो दोस्तों हमें यहाँ पे टाइप करना है five six seven six seven six और यहाँ पे डाल देना है। यहाँ पे अपन को कैपिटल लेटर में डालना है U I D. U I D डालते ही स्पेस देना है। जैसे ही अपन स्पेस देते हैं यहाँ पे अपन को आधार नंबर फिल करना है। जैसे हम, मैं यहाँ पे आधार नंबर फिल कर रहा हूँ। अब दोस्तों मैंने यहाँ पे अपन आधार नंबर फिल कर दिया है। उसके बाद में अपन यहाँ स्पेस देंगे। स्पेस देते ही हमें यहाँ पे अपने बैंक अकाउंट नंबर डालना है। तो मैं बैंक अकाउंट नंबर डाल देता हूँ। जैसे ही हम यहाँ पे डालेंगे तो हम यानी यह इन नंबरों पे अपन को मैसेज सेंड कर देता है। जैसे ही हम यहाँ पे सेंड कर देंगे तो या तो साथ के साथ अपना आधार लिंक हो जाएगा या फिर दो चार घंटे भी लग सकते हैं आपके अकाउंट में आधार लिंक होने में। तो आप ये मैसेज सेंड कर दीजिएगा। तो मैं सेंड कर देता हूँ। जैसे ही हम यहाँ पे सेंड करते हैं उसके बाद में अपने पास कंफर्मेशन का एक मैसेज आ जाएगा कि आपका आधार कार्ड बैंक में लिंक हो गया है। तो thank you दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।